आया हूँ साई मोरे बीच माच बार तुम ही लगादो साई मोरे पार कामले हात में साई मोरी पतवार मोरे साई मोरे ताता मोरे तारणार परमग्यान का भर देंजन खलक निरंजन साई रा अग्यान ति मिर से घिराभें कर जो दिशुभं कर साई रा ओम साई ओम साई ओम साई ओम साई मैं किस पे विश्वास करूँ जो देखा क्या वो सच में हुआ या मेरा ब्राम है तू राम है या रहीम है तू मेरे लिए तो एक है तू जेक भी तू अनेक भी तू जेक भी तू जेक भी तू अनेक भी तू हाँ सरकार हमने अपने कानों से सुना ओगनपत इतना चिल्ला रहा था इतना चिल्ला रहा था कि अब तो उसके आवाज बेट चुके होगी और अब तो उसके बाद धम्यांती भी नहीं है हर्यो मर्यो मुझे चुनोती देने चला था वो भांड उड़ गया न उसका बुरिया बिस्तर शिरिडी से वैसे कब जा रहा हो सरकार वह आप बोलते हैं न रसी जल गई पर बल नहीं गया बड़ा धीट आदमी है गणपत्राव गाउसे जाने का नाम ही ने ले रहा वो दमियंती के भुमिका के लिए किसी और को धूल रहा है और भोत लोग आये भी थे लेकिन उसे वो आदमी नहीं मिला जो औरत की आवाद में गाज सके मोर्क है वो गणपत्राव मोर्क श्रिडी की लोग दो दिन उसका नाटक देखने क्या गए उससे लगने लगा कि श्रिडी की लोग उसकी पड़ता में उसकी नाटक नौटंकी में हिस्सा लेने जाएंगे करने दो उसे प्रियास आज नहीं तो कल उसे हारना ही है एक ने अरियोम और ना सिर्फ तुम मेरी मदद करोगे पर इसमें तुम्हारा भी बहुत फाइदा होगा बताईए आपको चाहिए क्या चंपा की गाय की सुनी है मैंने साक्षात मा सरस्वती का आश्रवाद है इस पर इसलिए मैंने फैसला लिया है कि अपने नाटक में रानी दम्यांती की भूमिका निभाने का मौका मैं चंपा को दूंगा चालन्द आपको पता भी है आप क्या कह रहे हैं नाटक वाटक में लड़कियों का काम करना शोभा नहीं देता पर साथ हम गरीब जरूर हैं लेकिन इतने मजबूर नहीं है कि अपनी बेटी को ऐसा घट्या काम करने देंगे कृपा करके आप यहां से जाईए देखिये मैं समझता हूँ कि आपके बहुत सारे चिंदाएं हैं पर मुझ पर भरोसा करो तुम्हारी बेटी मुख्या अभिनेतरी होगी चंपा मेरी छोटी बहन जैसी है उसकी सारी जरूरतों का खयार रखा जाएगा पूरी इज़त दी जाएगी और साथ में मैं तुमें पैसे भी तो दे रहा हूँ जिसे तुम बचा कि उसकी शादी धूम-धाम से कर सकते हो अपनी बेटी को सब के सामने नचागवा के धूम-धाम से शादी कराऊं इतना गिरा हुआ इंसान नहीं हूँ मैं समझे आप और मेरी बेटी कोई तमाशे वाली नहीं है क्या आपके नाटक में आजे का आप करेंगी पड़ा आए नाटक में अधिने करने का मौका देने वाले जाहिए यांसे आप शुक्रिया जाए शुक्रिया मेरा नहीं उस मालिक आदा कीजिए मैंने कोपाल के लिए जो कुछ भी किया वह तो मेरा फर्स था मुझे माव कर दी इस हिसाई मैं सुबह आपको खाले हाथ लोटा रही थी पर क्या कर रिसाई मजबूरे ने मेरे हाथ बांध रखे थे मैं समझ सकता हूँ लेकिन लेकिन इसकी इसकी चोट कहा गायब हो गई बिना किसी उपचार बिना किसी और शबिक है ये ये ठीक कैसे हो गया साही ये ये कैसे किया आपने ये तो चमतकार है बुम्साई आप साइ आप साइ आप साइ आप साइ पर किसी तरह का कोई संदेह ने करेंगे आप साइ आप साइ पैसे भी दे रहा हूँ तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि तुम्हारी समझ से क्या है अरे कहा ना मेरी बेटी नहीं करे कि तुम्हारे नाटक में काम पर्स देखिये साइब हम लोग गाउं के खरीब लोग हैं आप शहरी लोगों जैसी सोच नहीं रखते जाइए आप यहां से श्रिडी में घणपत्राव का इतना अपमान क्या हुआ क्यों चिला रहे हो उसने गणपत्राव का उसकी कला का तिरिसकार किया और वो भी उस दो कॉड़ी के इंसान ने मैंने जो कहा था वही हुआ ना लेकिन तुम चिंता मत करो तो क्या करो लगता है उसे और अधिक पैसों का प्रस्ताव देना होगा सर से पैर तक करजे में डूबे हुए हो तुम उन्हें और अधिक पैसे कहां से दोगे मेरी बात मानोगे तुम्हें साहीं से मिलना चाहिए तुम्हारा धिमाग खराब हो गया है क्या जहां मैं इतने मुश्किल में हूँ और तुम मुझे बोल रहे हो कि जाके उस फकीर से मिलू नहीं गनपत उन्हें मामूली फकीर समझने की गलती मैंने भी की थी लेकिन आज मुझे एहसास हुआ कि वो मेरी कितनी बड़ी बोल थी और उस लड़के को साई ने ठीक कर दिया लगता है श्रिडी के लोगों की तरद तुम भी विचितर हो रहे हो गनपत बला कभी ऐसा होता है क्या होता नहीं हुआ है मैं जूट नहीं बोल रहा हूं गनपत वहाँ पे मंडली के और भी सदस्से मौजूद थे तुम चाहो तो उन सब से पूछ सकते हो मैं समस्ता हूँ ऐसे चमतकारों पे विश्वास करना तुमारे लिए मुश्किल है मुझे भी यकीन नहीं हुआ था लेकिन आखो देखी को कैसे जुटला सकता हूँ अगर तुम अपनी समस्या का हल चाहते हो तो अपने प्रबंदक अपने दोस्की बात मानो और जा कर साईं से बात करो उस आदमी पर तो मुझे भी गुस्सा आ रहा है इसमें अपनी बेटी चमपा की क्या गलती है अरे ऐसा तो किसी के भी साथ हो सकता है न लेकिन हुआ तो हमारी बेटी के साथ न किसी और की बेटी के साथ तो नहीं हुआ इस अब आपके लाट प्यार का नतीजा है जो हम आज ये दिन देख रहे हैं और भेजिये उसे मंदिरों में गाने के लिए कितनी बनामी होगी हमारी गाउं में जब लोगों को ये पता चलेगा कि चंपा के लिए नाटक में काम करने का प्रस्ताव आया है सारी जिंदिगी कोवारी बैठी रहेगी वो अरे फीर हो अही बात चंपा से ज़्यादा गलती ना आपकी है अब आपको उसके लिए सक्त होना ही होगा उस पर पाबंदिया लगानी ही पड़ेंगी ताकि समाज में लोग इसे बुरी नजर से ना देख सके साथ ही आपको ये भी सुनिश्चित करना होगा कि इसे आप लाट प्यार देकर और सिर्पे न चड़ाए इसकी सारी बाते ना माने इसकी आदितों को और ज़्यादा न बिगाडे अगर आपने ऐसा नहीं किया न तो ससुराल जाके ये वहाँ के माहल से सामनजे से कैसे मिठा पाएगी कनपत्राओ की गुस्ताखी की सजा मैं अपनी बेटी को नहीं दे सकता और वैसे भी वो अब इस दर्वाजे पर अपने कदम नहीं रखेगा तुम भी अब शम्पा को एक शब्द नहीं कहोगी अब जाएगी अरे क्या कर रही हो तुम मुन्न मानिनी रातों से सुला रही थी अब सोगे ना आप जल्दी जल्दी काम करो जी अरे इसमें गुर्णी डाला जल्दी सा गुर्ण डाल दो जल जायाएगा वो हाँ अब ही डालती हू जल्दी बदेश आरे रही आरे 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 प्रिष्ट से मिट जाएगे तेरे लग्मों के परपचलांधु से आया तेरे तरमे साईरे प्रिष्ट से मिट जाएगे तेरे लग्मों चोड़ा सेरे भव सागर तर्जे घन दुख के हर्जे तुम प्रिपा सिंधु देयामृत पिंदु अलग्मों जियारे दीनों के जहारे वो डन्यून झां好吃 रबसाई। स्टाई! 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 since मेरे साहिन! मेरे साहिन! शी क्या गे आपने साहिन? आपने आग में हाथ चूड़ाला! वो बच्चा आग में गिरने वाला था. उसे बचाने के लिए आग में हाथ डालना जरूरी था. वरना उसकी जान चली जाती, शामा. कौनसा बच्चा, साहि? सवाल बाद में. पहले जल्दी से जाकर ठंडा पानी लेकर आओ. मैं लागती हूँ. आईए, साहिए. आप यहाँ. क्या हो चिप्रे? कहा जारी हूँ? साहिके हाथ जल गए! क्या? भाई, साहिका हाथ जल गया है. क्या? हाँ, चलो. साहिका हाथ जल गया? मैं सिर्फ यह कह रहा हूँ, कि एक बार साहिके से बात कर दो. फिर जो जी में आए वो करना. हाँ, हाँ, चल तो रहा हूँ. कितनी बार भाई बात बोलते रहते हो तुम? काका, साहिका हाथ जल गया है. क्या? हाँ, जली जलो. हाँ, चलो. यहाँ तो बहुत भीड है. चलो, हम बाद में आएंगे. महाने मत करो. चलो. हाँ, जलो. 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 जो तुम बोल रही हो न उससे मैं तो क्या, कोई भी इंसान विश्वास नहीं करेगा? यह सब ब्रह्म है तुमारा? ऐसे कैसे कोई बच्चा आक की लप्टों के बीच में लटका रह सकता है असंभव प्रणाम पंडित जी प्रणाम, इश्वर की कृपा सदा बनी रहे सच कहा पंडित जी इश्वर की ही कृपा थी उन्हों नहीं आज मेरे बच्चे की जान बचाई है और इन्हें इन्हें तो मेरे बातों पर विश्वास ही नहीं है कहते हैं कि तुम्हें भ्रह्म हुआ होगा पर मैं जानती हूँ मैंने उस चमतकार को अपनी आखों से होते हुए देखा है पंडित जी मेरे बच्चे को आशिरवाद कीजिए कि वो सारी बलाओं से दूर रहे भगवान की लेला और उनके चमतकार को समझने में अकसर लोग नाकाम होते हैं वो जो कुछ भी करते हैं उसे लोग समझ नहीं पाते जब जीवन में दुख का निया राचाए मन में सदाश्रधा की जोत जलाए विश्वास मन का तुझ को पार लगाए भप्ति भावन अशत्ता से जु शेश जुकाए साइ ओं साइं साइं साइं, कौन है ये साइं? कहने को तो उबैरागी है, शिरडी में रहते हैं सुना है उन्हें में बहुत शक्ती है उन्होंने बहुत बड़े-बड़े चमतकार की है और एक चमतकार ये भी है, देखो कहीं ऐसा तो नहीं कि साई ने ही मेरे मुन्ने के जान बचाई हो जरूरत से जारा विश्वास अंद विश्वास होता है शुब्दा साई शेडी में रहते हैं और हम यहां देवर गाउं में ना हम उन्हें जानते हैं ना वो हमें जानते हैं तो हमारी कैसे मदद कर सकते हैं? साही के लिए कुछ भी असंद हो नहीं है. और दूरी, दूरी तो तुम्हारी सोच में है, साही के करम में नहीं है. तक तो जरूर साही की ही कृपा रही होगी हम पर. हमें उनसे मिलना चाहिए. आप मुझे साही के पास लेचलिए ना. यह क्या बच्पना है शुप्दा? आपको जो समझना है समझे, जो कहना है कहिए. मेरा दिल कहता है कि मुझे उनसे मिलना है, तो मिलना है. बस, मैं और कुछ नहीं जानती. ठीक है, तुम्हारी यही जिद्ध है, तो हम चलेंगे. परणाम पड़नी जी. आश्मान भाव. अरे, वसुदा, आज सारा गाम तुम कर रही हो. चंपा घर पे नहीं है क्या? वो, द्वार काम आई गई है. साई के हाथ जल गए न, तो बस उन्हें देखने गई है. मानना पड़ेगा वसुदा तुम्हें. तुम्हारे बेटी के साथ जो हुआ, अगर वो मेरी बेटी के साथ होता, तो उसके परचावें घर से भार पढ़ने भी नहीं देती. वाहनी, तुम अपने बेटी की चिंता करो. कहीं ऐसा नहो कि मेरे घर से निकलने के बाद, गनपत्राव सीधे तुम्हारे घर चला गया हो. और वैसे भी, तुम्हारा पती तो जुगारी है न? कहीं ऐसा नहो कि तुम यहां मेरी बेटी की चिंता करती रह जाओ, और वहां तुम्हारा पती पैसे के जुगार में हामी भर दे, कि वो गनपत्राव के नातक में काम करेगी. भलाई का तो जमाना नहीं रहा, ये लीजिए, मैं शाम को अके लेके जाओंगी. मेरा तो कुछ भी कहना व्यर्थ है, तुम वही करोगे चुटुबे करना है, बहुत बड़े हो गयो. बच्चों को तो यही लगता है कि मा बस बड़ बड़ करती है, घर में तात्या और यहां तुम. कितनी बार बोला है तुम दोनों को, खयाल रखो अपना, लेकिन नहीं. अब देख क्या रहो, बताओ ये घाओ कैसे भरेंगे हां? बहुत जलन हो रही होगी ना? बायजा मा, जब आप सब का प्यार मेरे साथ हो, तो मुझे कोई तकलीफ कैसे हो सकती है? बाते मत बनाओ साई, बताओ इसका उपचाय कैसे करें हम. सब की मदद करते हो, तो अब खुद की मदद करने के लिए बता दोगे तो कोई पहार नहीं तूट पड़ेगा. बायजा का, मैं साई के लिए चंदन का लेप लाया हूँ, इसे हाथों पर लगाने से इनने ठंड़क पहुचेगी. सबक सबूरी के ही, जिसने सिखा आए, उसी की परिक्षा के ये पल है आज आए. बदरा बुराई के ये जितने भी छाए, साई मेरे अच्छाई का जलबर साए, कश्ट जो अपार साई हस के उठाए. मन में साई के क्या है, कौन जान पाए? साईयों सायों साईयों, साईयों, साईयों आपको बस आराम करना है, जिपरी बेटा, द्वार का मैं की सबसे ज़्यादा देख भाल तुम करती हो, इसलिए तुम्हें ये सुनिश्चित करना है कि साई यहां आराम करें हाँ काका मैं सुनुश्चुत करूंगी कि साही आराम करें मैं उन्हें कोई भी काम नहीं करने दूँगी मैं जानती हूँ कि तुम किसले मुस्कुरा रहे हो हाँ हाँ तुझे तो सब कुछ पता होता है फिर ज़रा ये भी बता दे उबले वेचने कैसे जाएगी तू हाँ रात को साही के पास मैं रहूंगा क्यूंकि दिन में मुझे काम के सिलसे में बाहर रहना पड़ता है सुभ़ सुभ़ साही की देख भाल के लिए मैं आ जाय करूंगा हाँ दिन में बच्चे हैं आकर अपने पढ़ाई और ग्रीह कार्या पूरा करेंगे और शाम में मैं आजाया करूंगा लेखिन हम आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे साइं हाँ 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 गनपत मैं बोल रहा हूँ काम नहीं बनेगा लाल पन तुम अपना दिमाग मतड़ा जो कहा है वही करो सबकी एक कीमत होती है और हम तब तक प्रयास करते रहेंगे जब तक हम अपने लक्षा तक नहीं पहुंचाते हैं अब जाओ नमस्कार क्या आपी रविदास जी है जी हाँ मैं ही हूँ कहिए मुझे कुछ खाट खरीगनी थी आईए आईए लगता है आप सिरड़ी में नए आये हैं क्योंकि आपको इसके पहले इस गाउं में देखा नहीं कभी जी वो हम भार से कितने खाट चाहिए आपको पांच पांच खाट तो आज ही के दिन आपको मिल जाएगी इतनी खाट हमेशा हमारे यहां तयार रहती है धन्यवाद यह लीजे पैसे और खाट जल से जल भिजवा दीजेगा यह तो पूरे पैसे है हां क्यों वो क्या है कि सिरड़ी में बहुत कम लोग हैं जो एक बार में ही पूरा पैसा दे दें घर यह बताईए खाट पहुचानी कहां पे है गंपत राओ के शिवर में बाद में हमें और भी खाट चाहिए होंगी उसका पैसा भी पेशगी में दे देंगे हम आपको हमारी खासियती यह है कि हम हर चीज का दाम अग्रिमी दे देते हैं क्योंकि नाटक में बहुत कमाई होती है हमारी अपने कलाकारों को भी अच्छा खासा पैसा देते हैं हम मैं तो आपको यह मश्वरा दूँगा कि चंपा को नाटक करने की अनुमती दे दीजी आप मैंने फैसला लिया है कि अपने नाटक में रानी दम्यांती की भूमे का निभाने का मौका मैं चंपा को दूँगा नहीं चाहिए तुम्हारे ये गंद्रे पैसे बहुत ही घटिका लोग हो तुम एक बार बोल दिया बात समझ में नहीं आती निकल जाओ यहां से देखिए आप खामका गुस्सा कर रहे हैं चंपा को हम अपनी बेहन बेटी की तरह ही रखेंगे मैं कहता हूं निकल जाओ यहां से वर्नब और नो मार के तुम्हारा कचू मत बना दूँगा निकल और सुन कनपत्राओं से जाके कह देना कि मेरे सब्र का इमतहार ना ले वर्नब अन्जाम बहुत ही बुरा होगा सुना तुमने मैंने कहा था ना काम नहीं मेनेगा अरे वो तो मुझे मुझे मारने पो तार हुआ गया था जान बचा कर बागाऊं अरे पैसे भी महीं चूट गए गनपत मेरी बात मानो अब भी वक्त है साहीं से मिलो उनसे मदद मंगो अरे भी मुझे बागाँ साहीं तुम्हारे हाथ ठीक नहीं हुए है चंदन के लेप का जरा भी असर नहीं हुआ है मैंने साहीं के हाथों पर खुद लेप लगाया था मालसा पती जी आप ऐसा क्यों सोच रहे हैं आपको याद ऐसा ही जब मैं तुलसा को अकेले जंगल में छोड़ कर आ गया था तो खंडोबा मंदर का धीपक मुझसे प्रचोलेत ही नहीं हो रहा था वो शहद खंडोबा का इशारा था कि मैंने गल्ती की थी शहद इस बार भी मुझसे ही कोई न कोई गल्ती हुई है तभी तो साहिं आपका हाथ जैसा का तैसा है लेप का बिलकुल भी प्रभाव नहीं हुआ है साहिं मालसा पती जी जखम ठीक ना होने का कारण आप नहीं है आप से हुई कोई गल्ती नहीं है जब सही समय आएगा तो ये जखम भी अपने आप ही भर जाएंगे सबूरी रखिये आप सब सबूरी रखिये साई क्या हुआ साई बाई सामा मुझे थोड़ा सा दूद चाहिए हाँ अभी लाया साई ये लीजिये सुनिये जी चाह बता सकते हैं कि साई कहां मिलेंगे वो अभी द्वार का माई में होंगे आप ऐसा कीजिए यहां से सीधे जाएए कुछ दूर पर आपको एक कुवा मिलेगा वहां से दाय चले जाएएगा ठीक जिधन ये बाद तेख आपने साई को सब चाहते है मुझे भी यकीन नहीं हो रहा है यहां शेडी में बैठे बैठे साई हमारे मुन्ने को कैसे बचा सकते हैं साई ने बिना कहिंग गये हुए यहीं बैठे बैठे दूसरे गाउं में रहने वाले लोगों की मदद की मतलब एक और चमतकार मुझे चलकर पूरी सच्चाई मालूम करनी चाहिए चमपा चमपा रुको चमपा मेरी बात सुनो देखो मैंने उस दिन देखा था जब नाटक की बात हो रही थी तो तुमारे आखों में ही चमक थी चमपा तुम्हें एहसास नहीं हो रहा कि यह तुम्हारे लिए कितना बड़ा मौका है ऐसा अफसर सबकी जिंदिगी में नहीं आता मुझे देखो मेरे जैसा कोई नहीं और ये बात सभी जानते हैं मेरा रहने का डंग मेरा रुत्बा देखो और ये सब तुम्हारा भी हो सकता है अगर तुम चाहो तो चमपा नाटक में काम करने से पूरे दुन्या में तुम्हारा नाम होगा तुम्हारे लाखो सराने वाले होंगे जो तुम्हारी कला को प्रुचसाहित करेंगे तुम्हारे प्रशंसक बनेंगे जब तुम रानी दम्यांती बन कर उनके सामने गाओगी, अभी नहीं करोगी, तो वो तालिया हो जाएंगे, पूजेंगे तुम्हें, तुमने खुद महसूस किया है न, जब सब लोग खड़े होकर तालिया बजाते हैं, तो कैसा लगता है, हाँ, तुम्हारी चर्चा होगी, सब जगे हैं, क्या तुम नहीं चाहते कि ये सब तुम्हारे साथ हो, चंपा तुम्हारी चंता समझता हो, बस बेफिकर हो, तुम मेरी चोटी बहन जैसी हो, तुम्हारे मान, तुम्हारे सामान का ख्याल मैं रखूंगा, ये मेरा वचन है तुमसे, समाज के बारे में भूल जाओ, सोचो भी मत समाज के बारे में, बस अपने अंदर छिपी प्रतिभा, और अपने अंदर सास लेने तुम्हारे उस कलाकार की बात सरो, और तुम्हे उतर मिल जाएगा, बाबा कभी नहीं मानेंगे, तुम बाबा की फिक्र मत करो, पाने की तरह पैसे बहूंगा मैं, लेकिन बाबा और उने, नहीं कन पत्राओ! सब लोग भिकाओं नहीं है, सब लोग अपने रिष्टे निलाम नहीं करते, कुछ लोग अपने मान सम्वान की कीमत पैसों से नहीं लगाते, शली नहीं से, देखो मेरी बात समर्चाओंगे, गैण बत्राओं जी! देखिए, हम गाओ के सीधे साधे लोग है, आप जैसे शहरी लोगों की तरह नहीं सोचते, हमारी घर की बेटिया ऐसे काम नहीं करती, इसलिए हम आपसे विनमरता से कह रहे हैं, यहां से चले जाईए, नहीं तो हमें आपको जबरदस्ती यहां से भेजना पड़ेगा! चले जाईए यहां से! बाबा वो! बस! मुझे लगता था आज तक तेरी आई ही गलस सोच रही है, लेकिन नहीं, वो सही थी! आज के बाद इस घर के बाहर कदम नहीं रखेगी तू! लेकिन बाबा! चुप! बाद के बाद बाद के लगा हुआ है! कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो आहो शुब्दा शुब्दा तुम्हारा नाम किसे जानते है शायद ही वही है जिन्नोंने हमारे मुन्ने की जान बचाई है शुब्दा शुब्दा मेरे पास अभार व्यक्त करने के लिए शच्प नहीं है साइन जब जीवन में दुख का निया राचाए, मन में सदा श्रथा की जोत जलाए, विश्वास मन का तुझ को पार लगाए, भक्ति भावना श्रथा से जुश जुकाए साही ओ, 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 साही ओ जल्दी दूनी देख रिया उसमें हाथ डाल दिया था और जब हमने पूछा तो वो कह रहे थे कि बच्चा आग में गिरने वाला था तो उसकी जान बचाने के लिए साई ने अपना हाथ उस आग में डाल दिया ताकि बच्चा ना जले वो बच्चे की जान बचाने के लिए साई ने अपना हाथ जला लिया बतानी वो बच्चा कौन है कहा है मेरे साई मेरे साई